नमस्कार में काव्या आप देख रहे हैं दिल्ली दर्पन टीवी राजधानी दिल्ली के कल्यानपुरी इलाके में जगडे का बीच बचाफ करने आए एक शक्स की चाकू मार कर हत्या कर दी गई खटना सोमवा रात की बताई जा रही है और मिद्दक की भैचान अर्जुन के नाम से हुई जो अपने परिवार के साथ एस्ट विनूद नगर के इलाके में रहता था बताया जा रहा है कि सोमवार रात को काम खत्म करने के बाद वो त्रिलोक पुरी में अपने दोस्त से मिलने गया इस बीच दुकान से सामान खरीद रहे एक नाबालिक से उसके दोस्त सागर की बहस हो गई जिसके बाद नाबालिक गुसे में तमतमाने लगा और अपने भाई हर्ष को बुला लिया नाबालिक और उसका भाई दोनों सागर को पीटने लगे जिसे देखकर अरजुन ने बीच बचाफ करने का प्रयास किया जिसके बाद आरोपी भड़क गए और दोनों आरोपियों ने अरजुन पर चाकू से हमला कर दिया दर्जन भर से उस पर अधिक वार किये गए पुलिस ने हत्या का मामला दर्च कर नाबालिक आरोपी और उसकी भाई हर्ष को गिरफतार कर लिया है